आहाँ जाता है कि बदलना संसार का नीयम है और ये बात Κृकेटर मोहमद शमी की पतनी हसीन जहा ने साबिद कर दिया है जी हाँ कृकेटर मोहमद शमी से हुई बिग कौन्ट्रोवर्सी के बाद अब हसीन जहा ने काफी बॉल स्टेप उठाया है शामी से अलग होने के बाद पतनी हसीन ने मौली इंडस्ट्री में कदम रखा है सोर्सिस की माने तो वो जल्दी डारेक्टर अमजद खान के फिल्म फत्वा से बॉलिवुड में डेब्यू कर सकती है हसीन इस फिल्म में जॉर्नलिस्ट का किरदार निभाते नजर आएंगी इसके लिए हसीन जहां ने हॉट फोटो शूट भी करवाया है हसीन ने अपने बॉलिवुड डेब्यू पर बात करते हुए कहा मुझे अपनी बेटी की जिन्दगी चलाने के लिए काम करने की जरूरत थी इसी वज़े से मैंने अमजद खान से कॉन्टेक किया और वो मेरी मदद के लिए तयार हो गये मुझे कानूनी लड़ाई लड़ने के लिए भी पैसो की जरूरत है वेल हम तो यही कहेंगे कि All the best हसीन मैडम आगको याद दिला दे कि हसीन जहां ने महमद शमी पर बेवफाई हत्या की कोशिश और रेप सहित कई गंभीर आरोप लगाये थे हसीन ने कोट से ये मांग की थी कि शमी उन्हें हर महीने 10 लाख रुपे दे साथ ही हसीन जहां ने शमी पर मैच फिक्सिंग तक का अरोप लगा दिया था हाला कि BCCI ने उन्हें क्लीन चीट दे दी थी अब एक बार फिर हसीन जहां बॉलिवुड में दिखाई देंगी और हसीन बॉलिवुड में कितनी कामयाब होती हैं ये तो वक्त बताएगा बॉलिवुड की तमाम खबरों के लिए देखती रही हमारे चैनल को और सब्सक्राइब करना ना भूलें